पढ़ें और बात करें माउ में तो वहां भी मुकाबला दिल्चस्प है एक एक कराब को सभी सीटों पर कहां पर त्रिकोणिया और कहां पर दुईपक्षिय दोनों के आमने सामने टकर है ये बता रहे हैं रुक कर लेते हैं माउ की घोसी विधान सभा सीट का यहां सपा प्रत्याशी है दारा सिंग जोहान उनका विरोध का एक वीजियो वाइरल हो रहा है मामला कोपा कंश थाना शेतर का है जहां दारा सिंग जोहान के लिए एक रैली का आयोटर्ण किया था ज़रान कारेक्रम में मौजूद लोग कुरसी अफेक्टने को इन अज़र आ रहे हैं आरोप यह है कि वीजियो में लोगों ने बाहरी भगाओ के नारिप ही लगा है अलगि आपको ये भी बता दें कि ABP गंगा वाइरल वीजियो की पुस्टी नहीं करता ये वीजियो सोशल मीजिया पर वाइरल हो रहा है माउ का ये वीजियो है सफा प्रत्याशी दारह सिंग चोहान के विरोध में ये वीजियो बताया जा रहा है लेकि ABP गंगा इस वीजियो की पुस्टी हर्गिस नहीं करता चलिए तो यूपी विधान सभा चुनाव अब अपने आखरी पड़ा पर आ चुका है साथ चर्णों में हो रहे विधान सभा चुनाव के साथवे और आखरी चरण का मतलान कल होने बाला है 403 विधान सभा सीटों के लिए साथ चर्णों के इस लंबे चुनाव अभ्यान के प्रचार में सभी दलों के दिगज नेताओं ने जम कर प्रचार किया यूपी में बहुमत के लिए जितनी सीटों की जरूरत है उससे ज्यादा जन सभाएं अकेले मुख्यमंत्री योगी आदेतनाथ ने ही चुनाव प्रचार के दौरान कर दी यानि कह सकते हैं दोबारा कमल खिलाने के लिए दोहरा शतक हमारे साथ में इस समय योगी सरकार में मंत्री महसिन रजा साब हैं उनसे बात करेंगे सर आप तो खिलाडी और मुख्यमंत्री जी जो है उन्हों है दोहरा शतक लगा दिया अपने समय देखा कि उत्तरप्रदेश के यशाश्वी मुख्यमंत्री आदर्णी योगी आधितनाथ जी लगातार उन्होंने पांच वर किये हैं उसमें ये भी एक कार जुड़ गया कि 200 से जादा सभाएं भी मुख्या ने की हैं हमारे और जिस तरह से आज और हम खड़े हैं जब चुनाओं शुरू हुआ तो तीसरे फेस में हम आ चुके थे करोना के तो करोना का जो तीसरी लहर थी उसको हमने किनारे भी लगा है तो अभूत्पूर कार जो हुए हैं उसका परणाम है पचंड बहुमत क्योंकि 200 जो आपने कहा कि अगर 200 सभाएं हमारे उत्यप्रदेश के मानी मुखमंत्री यादर्णी योगी जी ने की हैं तो उनका परणाम 300 प्लस तो जाना ही चाहिए क्योंकि ले तो मुसिन रजा साफ जो है वो पूरी तरा से आश्वस्त है कि 10 मार्ज को प्रदेश में एक बार फिर से कमल खिलेगा कैमरा सहयोगी विरेंदर को लेक के साथ 6 शतूरा एवी पितंगा